Hello everyone, welcome to Jasvee's Kitchen. आज मैं आपके साथ धनिए पुदीने के डिप या फिर चटनी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है, घर में इजीली अवेलेबल सामान से बनती है, बिना चने, मूंगफली या फिर सेव को ऐड किए। तो चलिए फिर शुरू कर लेते हैं। एक कप मैंने पुदीना लिया है, वॉश करके अच्छी तरह से उसके पत्ते ले लिए हैं। दो कप मैंने धनिया लिया है, जिसको अच्छी तरह से वॉश कर लिया है स्टेम्स के साथ। एक प्याज है, एक आधा इंच का टुकड़ा अदरक का है, तीन हरी मिर्ची है, सात आठ कलियां लहसुन की हैं, काला नमक, सफ़ेद वाला नमक और भुना जीरा पाउडर है। दो बड़े चम्मच इमली को मैंने भिगो के, मल के, छान के उसका पानी ले लिया है गाढ़ा वाला। तो प्याज को अब स्लाइस कर प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च पहले डाल के नीचे, ताकि अच्छे से ब्लेंड हो जाए।
लेते हैं।
फिर हम उसमें धनिया ऐड करेंगे, क्योंकि ये काफ़ी सारी चटनी बनेगी तो फिर थोड़ा थोड़ा करके हम उसको ऐड करेंगे। पहले थोड़ा सा धनिया ऐड करके फिर एक चम्मच इमली का मैंने पानी ऐड किया है, गाढ़ा पानी है, जिसको मैंने इमली को भिगो के पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था गर्म पानी में, उसको मैश करके ये गाढ़ा सा पानी निकाल लिया है। इसको चला लेते हैं। थोड़ा सा चला लेने के बाद फिर हम बाकी का धनिया और पुदीना ऐड कर लेंगे। पुदीने के सिर्फ पत्ते लीजिएगा, लेकिन धनिए के साथ में स्टेम्स भी ले लीजिएगा, तो बहुत अच्छी चटनी ये गाढ़ी बनती है बिना कुछ और ऐड किए हुए। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हरी बनती है। बाकी का इमली का पानी भी हम ऐड कर लेते हैं, कॉमन सॉल्ट ऐड कर लेते हैं, जीरा पाउडर और काला नमक। ये सारी चीज़ें ऐड कर लेने के बाद उसको फिर से चला लेते हैं, अच्छे से चला लेते हैं। ये देखिए कितनी गाढ़ी, कितनी लश ग्रीन और बहुत ही स्पाइसी चटनी बन के रेडी हो गई है। इसको आप किसी भी स्नैक्स के साथ, दही भल्ले के साथ, समोसे कचौरी के साथ, मोमोज़ के साथ या फिर इवन सैंडविच में भी लगा के यूज़ कर सकते हैं। तो आप ऐसे इसको बनाइएगा और अपनी फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। Please like, share and subscribe my channel. Thank you.